Patna ki Asha चैनल में मैं आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको मैंगो शेक बन, बनाने बता रही हूँ। देखिए, मैं तीन आम ली हूँ, कुछ मैं ड्राई फ्रूट ली हूँ, काजू, किशमिश और ये बादाम है बड़ा वाला। और मैं इन सभी की मदद से आपको कैसे मैंगो शेक बनता है वो मैं बता रही हूँ, इसे ध्यान से देखें। देखिए, मैं अब आम को छील रही हूँ चाकू की मदद से। इसे अच्छी तरीके से आप इसका छिलका उतार लें और छिलका उतारने के बाद इसे अच्छी तरीके से इसके जितने उसे काट के इसके सारे गुद्दे को आप एक बर्तन में डालें। बर्तन में डालें। देखिए, इस तरीके से हमें काटना है और काट के सारे गुद्दे को एक बर्तन में हमें ले लेना है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। देखिए, अब मैं दूसरा आम ली हूँ। दूसरे आम से भी मैं उसी तरीके से इसके सारे कट करके इसे मैं एक बर्तन में डालूँगी। आम का सीज़न आ गया फ्रेंड, अब कुछ आम के भी चीज़ होने चाहिए। इस तरीके से सारे इस सभी को छील लें और छील के इसके सारे गुद्दे को एक बर्तन में आप रख ले जमा करके। देखिए, मैं इसे एक चाकू की मदद से मैं सारे को निकाल लूँगी। देखिए कितने आराम से ये कट हो रहे हैं। अब मैं सारे को इस तरीके से कट कर लेना है और कट करके हमें बंद करो दरवाज़ा, इस तरीके से कट कर लें। देखिए, ये सारे मैं जमा कर चुकी हूँ। अब मैं इसका मिक्सी ग्राइंडर में मैं इसे आपको दिखाती हूँ। देखिए, मैं बर्फ़ डाल दी हूँ इसमें। बर्फ़ सारे जो भी हो, आप जितना ठंड ठंडा आपको पीना हो उस हिसाब से ले लें आप। अब मैं इसे मिक्सी ग्राइंडर में से अच्छी तरीके से मैं चला लूँगी। देखिए, मैं चला रही हूँ, ये पीस रहा है। अब पीसने के बाद मैं कुछ चीनी थोड़ा सा एक चम्मच डालें और थोड़ा सा मैं दूध भी डाल रही हूँ। दूध की मदद से ये दूध में ही ये बनता है, इसीलिए मैं दूध डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसे पानी में भी बना सकते हैं, ठंडा ठंड पानी में भी बन सकता है। ऐसे मैं ये दूध में बना रही हूँ। अब इसे क्या करें, एक बड़े बर्तन में आप निकाल लें और इस तरीके से इसे अच्छी तरीके से 10 से 15 मिनट फेंट लें। ये तो मिक्सी ग्राइंडर में ही फेंटा था फ्रेंड, लेकिन मेरे मिक्सी ग्राइंडर से बाहर निकलने लग गिरने लगता है, इसीलिए मैं एक बर्तन में करके आपको दिखला रही हूँ। इस तरीके से आप थोड़ा देर चम्मच की मदद से आप इसे फेंट लें। फेंटने के बाद देखिए किस तरीके से मैं फेंट रही हूँ। अब इसे देखिए निकाल के ये फेंटाया है कि नहीं, नहीं अगर फेंटाया है तो इसे और आप अच्छी तरीके से फेंटें। ये देखिए हमारा इस तरीके से फेंट ले। देखिए ये हमारा तैयार है। अब मैं इसमें कुछ ड्राई फ्रूट डालूंगी। काजू, काजू ले लें, काजू ले लें, किशमिश ले लें, बादाम ले लें, इसको अच्छी तरीके से इसमें डाल लें और डालने के बाद इसे आप सर्व कर सकते हैं। देखिए ये हमारा रेसिपी तैयार है ड्रिंक। प्लीज़ अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।